ये pattern दो कैंडलों से मिलकर बनता है। इसका फर्स्ट कैंडल रेड होता है और सेकंड कैंडल ग्रीन होता है और इसमें फर्स्ट कैंडल का बॉडी सेकंड कैंडल बॉडी के अंदर होना चाहिए। ऐसा कंफर्मेशन के बाद लगता है कि सेकंड कैंडल ने फर्स्ट कैंडल को एंगल्फ कर लिया है, यानी कवर कर लिया है और इसी वजह से इसे bullish engulfing pattern कहा जाता है। और ये दोनों का बॉडी एंड विक का साइज पोजीशन के हिसाब से अलग अलग हो सकता है, जो आपके स्क्रीन के सामने है और आप देख सकते हैं। चाहे जैसा भी ये कंफर्मेशन बनाए, इसमें तीन चीज कॉमन होना चाहिए। फर्स्ट कैंडल रेड और सेकंड कैंडल ग्रीन होना चाहिए। थर्ड, फर्स्ट कैंडल की बॉडी को सेकंड कैंडल कवर करना चाहिए। और ऐसा चार्ट के ऊपर किसी भी ट्रेंड में देखने को मिल सकता है, लेकिन वैलिड bullish engulfing उसे माना जाएगा जिसका प्रीवियस पोजीशन डाउन ट्रेंड में रहा है। और इस तरह डाउन ट्रेंड में bullish engulfing candlestick pattern बनने के बाद ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि प्राइस यहाँ से और भी रिवर्स कर सकता है। तो ऐसा एक्सपेक्ट करने के बाद बायर और सेलर की साइकोलॉजी है उसे समझने का प्रयास कर लेते हैं। प्राइस कुछ सेशन डाउन ट्रेंड में रहा, इस दौरान प्राइस के ऊपर सेलर ने कंट्रोल किया। इस pattern का फर्स्ट कैंडल ओपन होता है और थोड़ा हाई बना के फाइनली ओपन प्राइस के नीचे क्लोज हो जाता है। मतलब इस कैंडल में भी सेलर डाउन ट्रेंड को बरकरार रख, लेकिन नेक्स्ट कैंडल थोड़ा गैप डाउन ओपन होता है, इसका मतलब ओपनिंग भी सेलर के कंट्रोल में होता है और यहाँ से हो सकता है थोड़ा और नीचे गया, फिर सडनली बायर बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाता है। यहाँ सेलर जितना भी शेयर सप्लाई करता है बायर बाय करना शुरू कर देता है और सप्लाई से ज्यादा डिमांड क्रिएट हो जाने पर प्राइस ऊपर आ जाता है और पूरा इस कैंडल सेशन में बायर्स डिमांड को बरकरार रखता है एंड फाइनली फर्स्ट कैंडल के ओपन से भी ऊपर क्लोज हो जाता है। इस तरह वायरसनेस मार्केट में जहां पर प्राइस पूरा सेलर के कंट्रोल में था, अचानक बायर का इस तरह एक्टिव हो जाना और सेलर के कंट्रोल को डिफीट करके प्राइस को प्रीवियस डे के ओपन से ऊपर क्लोज हो जाना एक ट्रेंड रिवर्सल को इंडिकेट करता है। तो आशा करता हूं यहां तक वीडियो देखने के बाद bullish engulfing का बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझ पाए होंगे। तो अभी हम देखेंगे कि इस pattern में ट्रेड करते वक्त किस किस चीज का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके ट्रेड का सही जाने का चांस बढ़ जाए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आगे जाने से पहले एक लाइक जरूर कर देना। फर्स्ट, ये pattern बनते वक्त कुछ सेशन डाउन ट्रेंड में होना चाहिए। सेकंड, इस pattern के फर्स्ट कैंडल का लो उसके प्रीवियस थ्री कैंडल के लो से नीचे होना चाहिए। थर्ड, इस pattern का नेक्स्ट कैंडल यानी बुलिश कैंडल का बॉडी कम से कम थ्री परसेंट होना चाहिए, मतलब ओपन और क्लोज का डिफरेंस एटलीस्ट थ्री परसेंट होना चाहिए। फोर्थ, इस pattern के सेकंड कैंडल का हाई फर्स्ट कैंडल हाई के ऊपर होना चाहिए। फिफ्थ, सेकंड कैंडल का वॉल्यूम फर्स्ट कैंडल के वॉल्यूम से ज्यादा होना चाहिए। सिक्स, और ये pattern कोई सपोर्ट एरिया पे बनना चाहिए। तो मैंने इसमें सिक्स पॉइंट को मेंशन किया। तो अभी आपको लग रहा है इतना पॉइंट देखने जाऊंगा तो ऐसा सेटअप मिलेगा ही नहीं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब से मैं Trading कर रहा हूँ मैं हर एक pattern को बारीकी से देखता हूँ और इस pattern में मैंने देखा ये सब क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है तो इसका एक्यूरेसी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ऐसा सेटअप भी मुझे देखने को मिलता रहता है। तो जब भी आप bullish engulfing को देखोगे तो ट्रेड लेने से पहले एक बार ये सब पॉइंट को जरूर देख लेना और मैं श्योर हूँ आपको ऐसा सेटअप मिलता रहेगा। इसमें आप प्रैक्टिस कीजिए और ट्रेड करिए, फिर आप देखोगे कि ये सब पॉइंट अपने आप ही मॉडिफाई कर पाओगे।
मतलब अपने Trading के हिसाब से कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड कर पाओगे और सिचुएशन के हिसाब से कुछ पॉइंट माइनस भी कर पाओगे, क्योंकि Trading में कोई रूल हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता है। Trading एक स्किल है और कोई भी स्किल है वह आता है ऑब्जर्वेशन और प्रैक्टिस से। क्योंकि अभी आप बिगनर हैं और आप सीख रहे हैं तो मैंने इस pattern को ऑब्जर्व किया, उसका एक रूल बना के आपको दे दिया ताकि आप सब ये ऑब्जर्व कर पाएं और प्रैक्टिस कर पाएं। मैंने यूट्यूब पर ऐसा सारा वीडियो देखा है जहां पर बोलता है इस रूल को फॉलो कर लो, हर रोज इतना कमाओगे उतना कमाओगे। ये सब एक बकवास चीज है। आप खुद ही सोचिए, अगर कोई रूल में इतना ताकत होता तो पब्लिक में आके कोई नहीं बताता। सेकंड, उस रूल को फॉलो करके हर कोई करोड़पति सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाता। ओके ठीक है, बीच बीच में ऐसा बोल देता हूँ ताकि आप सही डायरेक्शन में स्टॉक मार्केट को समझ पाएं। मुझे पता है इस वीडियो में जमकर डिसलाइक आने वाला है, वो लोग जरूर डिसलाइक करेगा जिनको शॉर्टकट चाहिए और जिनको शॉर्टकट सिखाना है। मेरा आपसे अनुरोध है कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि वीडियो उन लोगों के पास पहुंच पाए जो शेयर मार्केट को सही तरीके से सीखना चाहते हैं। और आप भी जब से शेयर मार्केट को सीख रहे हैं सही से सीखिए और मेहनत करिए, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और वीडियो अभी तक खत्म नहीं हुआ है, इसमें अभी हमको स्टॉप लॉस, एंट्री और टारगेट पॉइंट को देखना है। इसमें आपकी एंट्री होगी बुलिश कैंडल के सेकंड ग्रीन कैंडल के लो के आसपास। इसमें आपको नेक्स्ट कैंडल का कॉन्फर्मेशन लेने का जरूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही हाई एक्यूरेसी वाला pattern को ढूंढ लिया है। आपका स्टॉप लॉस होगा bullish engulfing के दोनों कैंडलों में से जिस भी कैंडल का लो नीचे है उस कैंडल के लो के नीचे स्टॉप लॉस रखना है। और वैसे टारगेट सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आप नेक्स्ट कोई रेजिस्टेंस एरिया या रिवर्सल का संकेत दिखाई दे तब एग्जिट कर सकते हैं। और सबसे सेफ तरीका है आप वन इस टू वन का टारगेट लेकर ट्रेड करिए। मतलब अगर आपका स्टॉप लॉस पाँच पॉइंट का है तो आगे आप पाँच पॉइंट का टारगेट भी रख लीजिए। टारगेट हिट हो जाने पर अगर आपको कोई स्टॉक में और भी आगे की स्ट्रेंथ दिखाई दे तो हाफ क्वांटिटी बुक कर लीजिए, बाकी का क्वांटिटी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ ट्रेल करते रहिए जब तक स्टॉप लॉस हिट ना हो जाए। इस वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला। Thanks for watching this video.